नमस्कार, मैं शंभू कुमार सिंह और आप देख रहे हैं National Dastak. इस देश के टीवी अखबार का पाप गिना रहा हूं। कितने बड़े पापी, कितने बड़े झूठ और कितने बड़े फर्जी हैं ये। आपको पता है आज की सबसे बड़ी खबर क्या है? मैं फिर कह रहा हूं, राजेंद्र सिंह की एक लाइन है, जो भारत में अभी टीवी और अखबार आपको दिखा रहा है, दरअसल वो खबर नहीं प्रचार है। प्रचार किसका है? प्रचार है छप्पन इंच का, प्रचार है आरएसएस का, प्रचार है सनातन का, प्रचार है हिंदू कट्टरवाद का, प्रचार है इस सरकार का जिसमें सब कुछ छवि बनाई जा रही। ये सारे पत्रकार पत्रकारिता जानते हैं। पत्रकारिता इनकी तब शुरू होगी जब कोई गैर बीजेपी की सरकार होगी, जब कोई गैर सवर्ण सीएम पीएम होगा, तब इनकी पत्रकारिता शुरू हो जाएगी। फिलहाल कर्मचारियों को सैलरी नहीं मिलने पर केंद्र पर भड़का एससी, जज बोले आप धृतराष्ट्र नहीं बन सकते। सोचिए, सरकारी डॉक्टर अस्पताल में कर्मचारियों को तनख्वाह नहीं मिल रही है। सुप्रीम कोर्ट कह रहा है कहीं कोई टेलीविजन डिबेट नहीं होगा, कहीं कोई बहस नहीं होगा, नहीं तो छप्पन इंच छाती को डेंट लग जाएगा, राम मंदिर का आंदोलन अधर में लटक जाएगा। अभी आपको दिखाया जा रहा है दिन रात राम मंदिर, दिन रात राम मंदिर, वहां कोई कैप्सूल डाला जा रहा है, वो 2000 के नोट में चिप डाला जा रहा है। मतलब ऐसा लग रहा है जैसे इस देश में कोरोना खत्म हो गया, बेरोजगारी खत्म हो गई। दिन भर रफेल, पांच रफेल आने से ऐसा लग रहा है जैसे हम चीन को खत्म कर दिए, पाकिस्तान को खत्म कर दिए, हम दुनिया के बादशाह बन गए। अरे साहब, रफेल से बादशाह बनता तो फ्रांस जिसने फैक्ट्री लगा रखी है वो सबसे बड़ा बादशाह होता। आप एक चींटी नहीं मार सकते हैं आज के डेट में, है चीन की हैसियत, करके दिखाया भारत पर हमला। आज के डेट में सब ताकतवर लोग हैं, कोई किसी को हमला नहीं कर सकता। तो ये आपकी रोजी रोटी, जो देश मजबूत होगा, जिस देश के नागरिक मजबूत होंगे, जिसकी जीडीपी मजबूत होगी, जिसकी अर्थव्यवस्था मजबूत होगी, जिसके पास धन संपत्ति होगी, वही देश मजबूत होगा। पैसा है तब ना रफेल खरीद लिए, पैसा नहीं होता तो, पैसा रहेगा तभी तो कॉलेज यूनिवर्सिटी बनाएंगे। तो ये देखिए कि जो सैलरी नहीं मिल रही है उस पर चर्चा नहीं हो रही और ये खबर आपको दबा दी जाएगी। एक दूसरी सबसे बड़ा पाप देखिए टेलीविजन का, ये शख्स हैं एस के सिद्धार्थ, ये शख्स हैं के सिद्धार्थ, और ये, ये पैनल पर इनको दरअसल टेलीविजन चैनल में एक होता है, एक एक डिपार्टमेंट होता है जिसको बोलते हैं गेस्ट कोऑर्डिनेटर, और वो सीधे रिपोर्ट करता है एडिटर को। ये गेस्ट कोऑर्डिनेटर, सोचिए के सिद्धार्थ जो हैं एजुकेशनिस्ट हैं किसी चैनल पर, K Siddharth expert Indian ocean, K Siddharth एक expert intro intro environmentalist, K Siddharth expert हैं अंतरिक्ष विज्ञान के, के सिद्धार्थ जियोलॉजिस्ट, के सिद्धार्थ हैं एक्सपर्ट हैं इंडियन ओशियन रीजन के, के सिद्धार्थ हैं भूवैज्ञानिक हैं, और के सिद्धार्थ हैं सामरिक रणनीतिकार। मतलब ये शख्स क्या नहीं है, अब आगे देखिए, के सिद्धार्थ एक एजुकेशनिस्ट है न्यूज़ 24 पर। के सिद्धार्थ जो हैं वो इन्वायरमेंटलिस्ट हैं, ये भी किसी चैनल पर हैं, इंडिया हेड पर। आर एस टी पर ये एक्सपर्ट हैं इंडियन ओशियन रीजन के। आ, अब टीवी नाइन भारतवर्ष पर हैं, अंतरिक्ष मामलों के जानकार हैं, अंतरिक्ष वैज्ञानिक बन जाते हैं। आर एस टी वी पर एक बार फिर से ये के सिद्धार्थ जो हैं वो India Viet India Vietnam relationship foreign affairs के जानकार बन जाते हैं। तो Indian administrative services how to know, ये के सिद्धार्थ बन जाते हैं। इन डेप्थ वर्ल्ड माइग्रेशन पर बन जाते हैं, मतलब यूपीएससी, ये देखिए सामरिक रणनीतिकार पर बन जाते हैं हिंदी खबर पर। ये देखिए जी हिंदुस्तान पर ये भूवैज्ञानिक बन जाते हैं। मतलब ये, ये शख्स जो है वो कुछ भी बन सकता है, जियोलॉजिस्ट बन जाता है। इसको लोगों ने शेयर किया है और इसको लोग लिख रहे हैं, सत्येंद्र सत्यार्थी ने लिखा है। इन सारे तस्वीरों को पढ़कर गौर से देखिए। अब कुछ सवाल, आरक्षण खोर, मतलब ये, ये, ये शख्स कुछ भी बन सकता है, कभी भी कुछ भी बन सकता है। और ये है टेलीविज़न की हकीकत। आपको अभी भी टेलीविज़न अखबार पर भरोसा है? ये शख्स एक आदमी को टेलीविज़न क्या-क्या बता दे। अब बताइए, टेलीविज़न भारत की अर्थव्यवस्था को 5 ट्रिलियन करा दे, टेलीविज़न चाइना को हरा दे, टेलीविज़न घुसपैठ खत्म करवा दे, टेलीविज़न पाकिस्तान को नेस्तानाबूद करवा दे, टेलीविज़न कोरोना को नेस्तानाबूद करवा दे। और जो देख रहा है ना वो सबसे बड़ा धोखे में है, सबसे ज़्यादा नुकसान में है। न तो कोरोना खत्म हुआ, न तो चीनी घुसपैठ खत्म हुई, आपको सिर्फ बहकाया जा रहा है। और zee news के subhash chandra, सबसे बड़ी खबर आ रही है, zee news के मालिक subhash chandra ने अपना मुंबई वाला बंगला चीन के वाणिज्यिक दूतावास को किराए पर दे दिया है। इनका फैंस चैनल फर्जी राष्ट्रवाद फैलाता है, चीन को आंखें दिखाता है। यह विरोधाभास और उस फर्जी भक्त में है जो मोदी मोदी चिल्लाता है, आवाम को मूर्ख। सोचिए, किराए के लिए ये, ये सबसे बड़ा देश का लुटेरा है। ये भी करोड़ों का पैसा लिए। जैसे रामदेव को 746 करोड़ राइट ऑफ माफ कर दिया गया, उसके बाद फिर से एसबीआई ने 1200 करोड़ का लोन दिया है। आपको 2 रुपया लोन देगा बैंक, आपका खिड़की दरवाजा नोच लेगा, पहले तो बैंक में जाने ही नहीं देगा। लेकिन सोचिए किस तरह की स्थिति और किस तरह से आपको मैं इसलिए बार-बार कहता हूं कि इस देश के लोगों को समझना चाहिए कि किस तरह से चल रहा है। लेकिन ऐसे दौर में एक अखबार है जो कोलकाता से निकलता है, नाम है द टेलीग्राफ, चूँकि वहाँ ममता बनर्जी है, इसलिए लायर लायर झूठा झूठा लिख रहा है। तो अब जो है वो असली मीडिया social media है, सच्चा मीडिया social media है। टीवी अखबार पर भरोसा मत कीजिए, वो सिर्फ और सिर्फ सरकार का भोंपू है। आपके तन से कपड़ा हट जाएगा, आपके पैर से जूते निकल जाएंगे, आप खाने खाने के लिए मर जाएंगे, उसके बाद भी टीवी अखबार आपकी खबर नहीं दिखाएगा। दरअसल जो दिखाया जा रहा है वो खबर नहीं, प्रचार है सरकार का।
आपकी नौकरी जा रही है, आपकी रोजी रोटी जा रही है, आपकी बेरोजगार हो रहे हैं, आप कोरोना से महामारी से मर रहे हैं, आपको इलाज नहीं मिल रहा है और टीवी अखबार उस पर अपनी टीआरपी पीट रहा है और आपको रफेल से लेकर और राम मंदिर में फंसाया जा रहा है। आपको तय करना है कि आपके लिए क्या सही है और क्या गलत है। बाकी मैंने राष्ट्रवादी चैनल zee news के मालिक subhash chandra के राष्ट्रवाद बता दी। मोटा किराया मिले उन्होंने, इसलिए अपना बंगला चीनी दूतावास को किराए पर दे दिया है। इससे ज़्यादा राष्ट्रवाद चाहिए आपको? आप लोग की क्या प्रतिक्रिया है? अपनी प्रतिक्रिया जरूर दीजिए। शुक्रिया।
National dastak की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो National dastak को सब्सक्राइब करने के लिए रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को दबाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएं। National dastak को बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।